नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका innovationstudy चैनल में। आशा करता हूं आप बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बढ़िया चल रही होगी। चलिए बहुत बढ़िया। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारा टारगेट चल रहा है राजस्थान भूगोल 10000 क्वेश्चन और टॉपिक हमारा चल रहा है राजस्थान में वन, वनस्पति एवं वन्य जीव अभ्यारण्य। इसमें हमारी चार क्लासें हो चुकी हैं और आज हमारी पांच नंबर क्लास है। 178 नंबर क्वेश्चन तक हमने चार क्लासों में कवर कर लिया है। वो क्लासें अगर आपने नहीं देखी है तो इस क्लास के आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के उन क्लासों को फॉलो कर लीजिएगा। चलिएगा, वन लाइनर क्वेश्चन है, सेकंड क्लास रहेगी वन लाइनर की, ठीक है। पहली क्लास में हमने 50 क्वेश्चन कवर किए थे 4 नंबर पार्ट में, और आज हमारी ये सेकंड क्लास है और वैसे 5 नंबर पार्ट है। राजस्थान में वन वन्य जीव अभ्यारण्य का ये पार्ट चल रहा है। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, क्रोंजा है। क्रोंजा क्या है? तो क्रोंजा एक पक्षी है, ठीक है, क्रोंजा एक पक्षी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 180 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, 180 नंबर क्वेश्चन है, ताल छापर अभ्यारण्य। यहाँ पे अभ्यारण्य, ताल छापर अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ताल छापर अभ्यारण्य है वो राजस्थान में चूरू जिले में स्थित है, ठीक है, चूरू आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 181 नंबर क्वेश्चन देखिए, गजनेर वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो गजनेर वन्य जीव अभ्यारण्य है वो बीकानेर में स्थित है। अभी बीकानेर आपका राइट आंसर होगा। एशिया में पक्षियों का सबसे बड़ा प्रजनन केंद्र कौन सा है? एशिया में पक्षियों का सबसे बड़ा प्रजनन केंद्र केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर में है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, 183 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रीय घड़ियाल अभ्यारण्य स्थित है। तो राष्ट्रीय घड़ियाल अभ्यारण्य कोटा में स्थित है। अगला क्वेश्चन एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन है, भैंसरोडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो भैंसरोडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़ में स्थित है। नेक्स्ट एक सौ पिचासी नंबर क्वेश्चन देखिएगा, हरे कबूतर राजस्थान के किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? तो हरे कबूतर राजस्थान के सरिस्का अभ्यारण्य अलवर में पाए जाते हैं। सरिस्का अभ्यारण्य अलवर में हरे कबूतर देखने को मिलते हैं। एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन देखिएगा, एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन है, जयसमंद वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? जयसमंद वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये उदयपुर में स्थित है, उदयपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, टाइगर रिजर्व किस वन्य जीव अभ्यारण्य में सुंदरी नामक शेरनी अपने तीन बच्चों के साथ दिखाई दी? तो ये हो जाएगा रणथंभौर। रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य में सुंदरी नामक जो शेरनी है वो अपने तीन बच्चों के साथ दिखाई दी है।
अगले क्वेश्चन देखिएगा, रणथंभौर अभ्यारण्य है वो सवाई माधोपुर में भी, ठीक है। 188 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, चंबल नदी के किनारे स्थित चंबल गार्डन कौन से स्थान पर है? तो वो कोटा में स्थित है। चंबल गार्डन है वो कौन से में है? तो कोटा में स्थित है। राजस्थान का प्रसिद्ध गार्डन कॉम्प्लेक्स बड़ा बाग कहां पर है? तो वो जैसलमेर में है। गार्डन कॉम्प्लेक्स बड़ा बाग राजस्थान का प्रसिद्ध है जो कि जैसलमेर में है। 190 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, रेगिस्तान क्षेत्र में पाए जाने वाली सबसे महत्वपूर्ण लुप्त प्राय पक्षी प्रजाति कौन सी है? तो गोडावण है, और ये सबसे ज्यादा है वो जैसलमेर साइड की ओर आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा 191 में क्वेश्चन है, राजस्थान के किस अभ्यारण्य को पक्षियों का स्वर्ग बोला जाता है? कौन सा अभ्यारण्य है जिसको पक्षियों का स्वर्ग बोला जाता है? तो केलादेव जो कि भरतपुर में है। 192 राजस्थान के किस संरक्षण राजस्थान के किस संरक्षित स्थान में मयूरों का घनत्व सबसे अधिक है? तो सरिस्का अलवर में मोरों का घनत्व है वो सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन देखो, राजस्थान में काले हिरण एवं क्रुंजा पक्षी के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य कौन सा है? तो ताल छापर जो कि चूरू में है, ताल छापर चूरू में है, काले हिरणों और क्रुंजा पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है। 194 देखिएगा, फुलवारी की नाल अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? फुलवारी की नाल अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? उदयपुर में है। अगला क्वेश्चन 195, राजस्थान में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थान कौन से हैं? केलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर, जंतर मंतर जयपुर। ठीक है, यूनेस्को की विश्व विरासत में शामिल किए गए हैं, यूनेस्को की विश्व विरासत में इसे शामिल किया गया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, और 2010 में इसको शामिल किया गया था, 2010 में शामिल किया गया था, ये याद रखना। अगला क्वेश्चन है, सरिस्का एवं रणथंभौर किन जानवरों के लिए संरक्षित है? सरिस्का और रणथंभौर है वो किन जानवरों के लिए संरक्षित है? तो बाघ में, बाघ के लिए संरक्षित है, बाघ के लिए जाने जाते हैं। सरिस्का अलवर में है, रणथंभौर सवाई माधोपुर में है। राष्ट्रीय मरु उद्यान किन जिलों में फैला हुआ है? तो जैसलमेर और बाड़मेर में फैला हुआ है, जैसलमेर और बाड़मेर में फैला हुआ है। 198 देखिएगा, निम्न में से कौन सा युग्म कत्था मुख्य उत्पादक है? तो उदयपुर और चित्तौड़गढ़, ये कत्थे के कत्था का मुख्य उत्पादक डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे, उदयपुर और चित्तौड़गढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 199 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है? तो जैव विविधता संरक्षण, जैव विविधता संरक्षण आपका इसमें राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, वर्ष 2011 और 12 में निम्न में से किसमें सर्वाधिक वन क्षेत्र था? तो करौली में सबसे ज्यादा वन क्षेत्र था 2011 और 12 की अगर मैं बात करूं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 201 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान का वह जिला जहां उष्ण कटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं वह कौन सा है? तो सिरोही आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, उष्ण कटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन सिरोही में मिलेंगे। 202 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन से दो जिले सर्वाधिक वन क्षेत्र रखते हैं? तो सबसे ज्यादा वन क्षेत्र है वह सिरोही और उदयपुर रखते हैं भी। सबसे ज्यादा वन क्षेत्र सिरोही और उदयपुर रखते हैं। अगले क्वेश्चन देखिएगा, 203 नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान का वह जिला जहां उष्ण कटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं तो सिरोही हो जाएगा। 204 नंबर क्वेश्चन देखो, रामसागर वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है तो ये धौलपुर में है। रामसागर वन्य जीव अभ्यारण्य धौलपुर में है। 205 नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रीय मरु उद्यान किस नाम से भी जाना जाता है? तो जीवाश्म उद्यान के नाम से जाना जाता है और जो कि कहां पे है? जैसलमेर में और बाड़मेर जिले में फैला हुआ है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 206 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक अभ्यारण्य राजस्थान में नहीं है? तो सुंडा माता अभ्यारण्य ये राजस्थान में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 207 नंबर क्वेश्चन है, सेम किस कंडीशन से संबंधित है? सेम है वो किस कंडीशन से संबंधित है? तो पारिस्थितिकी में परिवर्तन से संबंधित है। ठीक है, पारिस्थितिकी में परिवर्तन कर देती है। 208 नंबर क्वेश्चन है, किस जिले में अकाल लकड़ी जीवाश्म पार्क स्थित है? कौन सा जिला है जहां पे अकाल लकड़ी जीवाश्म पार्क स्थित है? तो जैसलमेर आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस अभ्यारण्य में सफारी पार्क विकसित किया गया है? कौन सा अभ्यारण्य है जिसमें सफारी पार्क विकसित किया गया है? तो रणथंभौर अभ्यारण्य जैसलमेर में, सॉरी रणथंभौर अभ्यारण्य सवाई माधोपुर में सफारी पार्क विकसित किया गया है। राजस्थान में नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में स्थित राष्ट्रीय पक्षी उद्यान का नाम क्या है? केलादेव भरतपुर। राजस्थान में स्थित राष्ट्रीय पक्षी उद्यान का नाम क्या है? केलादेव, जो कि भरतपुर में है। 211 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी। राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 212 नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? तो राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावण और राज्य पशु चिंकारा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
213 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, जोगी महल राजस्थान के किस अभ्यारण्य में स्थित है? जोगी महल तो रणथंभौर सवाई माधोपुर में स्थित है, रणथंभौर अभ्यारण्य में स्थित है। खेजड़ली में, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेजड़ली में पेड़ काटने का विरोध करते हुए किसने अपने साथियों के साथ बलिदान दिया था? तो अमृता देवी ने तीन लोगों के साथ बलिदान दिया था। सेवण क्या है? तो सेवण एक घास है जो कि जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान यूनेस्को की प्राकृतिक धरोहर सूची में शामिल किया गया है? तो केलादेव राष्ट्रीय उद्यान है जो कि प्राकृतिक धरोहर सूची में शामिल किया गया है और ये भरतपुर में है। वन विहार अभियान किस जिले में स्थित है? तो वन विहार अभियान है वो धौलपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गोडावण किस जिले में पाए जाते हैं? तो गोडावण है वो जैसलमेर में पाए जाते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, 219 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस वन्य जीव के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण है? तो घड़ियाल आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस वन्य जीव के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण है? तो घड़ियाल आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य की प्रथम बार घोषणा कब की गई थी? सरिस्का वन्य अभ्यारण्य की प्रथम बार घोषणा 1955 में की गई थी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, 221 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से वनों के क्षेत्र के अनुसार राजस्थान के किन जिलों का अवरोही क्रम है? किन जिलों का अवरोही क्रम है? उदयपुर में सबसे ज्यादा, फिर चित्तौड़गढ़ में, फिर बारां में और फिर करौली में। सबसे ज्यादा उदयपुर में, फिर चित्तौड़गढ़ में है और फिर बारां में है और फिर करौली में है। ये अवरोही क्रम है, बड़े से छोटा। नेक्स्ट देखो 222 नंबर संगठन जिसे वन विकास एवं वन्य जीव सुरक्षा की श्रेणी में 2015 का अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार प्रदान किया गया था, कौन सा संगठन था? जलधारा विकास संस्थान भीलवाड़ा को वन्य जीव सुरक्षा की श्रेणी में 2015 का अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार प्रदान किया गया था। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, 223 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, जैव विविधता संरक्षण, बाढ़ नियंत्रण, जल संरक्षण, वृक्षारोपण में कौन सा राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है? तो यह है बाढ़ नियंत्रण है, वो जैव विविधता परियोजना के अंतर्गत नहीं आता, उसका उद्देश्य नहीं है। 224 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, 224 नंबर क्वेश्चन है 12 अप्रैल 2015 का, 12 अप्रैल 2015 का केंद्रीय वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने राज्य के पहले बायो बायोलॉजिकल पार्क लोकार्पण कहाँ किया? तो सज्जनगढ़ उदयपुर में उसका शुभारंभ किया गया था, लोकार्पण किया गया था। किसके द्वारा? प्रकाश मंत्री मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने किया था ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए 225 नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान में 50 प्रतिशत से अधिक वन क्षेत्र किस श्रेणी के हैं? तो वो है सुरक्षित वन क्षेत्र के हैं, 50 प्रतिशत से अधिक वन सुरक्षित वन क्षेत्र से है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 226 नंबर क्वेश्चन है, मरुभूमि मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो वो जैसलमेर में है। मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? जैसलमेर आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन से जिलों का युगम राजस्थान में कत्था का मुख्य उत्पादक है? तो कत्था का मुख्य उत्पादक कौन सा जिला है? तो आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा उदयपुर और चित्तौड़गढ़। उदयपुर और चित्तौड़गढ़ आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो आज की क्लास में हमने 49 नंबर क्वेश्चन कवर किए हैं, उनचास क्वेश्चन कवर किए हैं। आशा करता हूँ सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। जैसे ही नेक्स्ट क्लास होगी उस क्लास में आपकी डाउट को क्लियर किया जाएगा। आज इस क्लास में हमने वन संपदा और वनस्पति वन्यजीव अभ्यारण्य के जितने भी क्वेश्चन बनते थे वो हमने कवर कर लिए हैं, ठीक है। दो सौ सत्ताईस क्वेश्चन टोटल हमने कवर किए हैं। क्लास पसंद आई है तो दिल से लाइक करना दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना अपने दोस्तों के पास ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिल सके। ओके, तो आज की क्लास में इतना ही फ्रेंड्स, मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। तब तक जय हिंद, जय भारत।